चलिए जी, तो मेरे पास यहां पर आ गई प्री एक्विजिशन और टोटल शेयर कैपिटल। तो बताओ जी इसके अंदर शेयर कैपिटल का अमाउंट कितना है? This is 500। फिर रिटेन्ड अर्निंग 300। जब हमने कंपनी को एक्वायर किया था उस समय रिटेन्ड अर्निंग का बैलेंस कहाँ लिखा हुआ है? अरे रिटेन्ड अर्निंग का बैलेंस कहाँ लिखा है? <clears throat> सबसे पहली लाइन में लिखा है 125, 175। क्या इसमें कोई टाइम एडजस्टमेंट आएगी? अनमोल कह रहा है 78 की रेक्टिफिकेशन इसलिए होगी because हमने चार्ज नहीं किया है। यस अनमोल। <clears throat> और मुझे बताएं, हम यहां तक पहुंच गए थे, कोई डिविडेंड हो, कोई टाइम एडजस्टमेंट हो, कुछ नहीं है। इसमें क्या-क्या चीज है अब, अब बताइए। अच्छा, ये वाली जो गलती कर रखी है 78.86 की, यहाँ आएगी कि नहीं आएगी? आनी तो चाहिए। ये 78.86 की गलती जो यहाँ पर थी वो यहाँ आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए? तो वो यहाँ क्यों आएगी? वो किसकी गलती है? वो पेरेंट की है, तो पेरेंट ठीक करेगा, हम थोड़ा ना ठीक करेंगे। ये किसका है? ये तो एस लिमिटेड का है, तो इसमें कुछ नहीं आएगा। ओके, मुझे ये बताओ इसमें क्या-क्या चीज बचती है। इसमें एक है रिवैल्यूएशन ऑफ प्लांट। उसने कहा फेयर वैल्यू उसकी 200 से ज्यादा है तो आपकी लॉटरी लग गई, आपको कुछ भी नहीं करना, 200 उठाओ और यहां रख दो। आप बोल नहीं रहे आंसर, अगर आप बोलेंगे नहीं तो मैं यहीं छोड़ दूंगा क्वेश्चन, मुझे लगेगा मैं कर रहा हूं, मुझे नहीं करना, ये आपने करना है। अब नमन ने आंसर दिया इतना सोच सोच के, मतलब अभी भी देखना बच्चे हैं चले गए सारे। सम्यक, सौरभ। <clears throat> चलिए मुझे ये बताओ, प्लांट के रिवैल्यूएशन के अलावा एक और भी रिवैल्यूएशन है, रिवैल्यूएशन ऑफ ब्रांड। एक रिवैल्यूएशन ब्रांड की भी है, पता नहीं क्या है। वेरी गुड सलोनी। <clears throat> सम्यक, ब्रांड वैल्यू में रिवैल्यूएशन कितने की है? 250।
ये भी अपवर्ड है। अच्छा, गुडविल की इंपेयरमेंट बाद में देखेंगे हम लोग, ठीक है। और इसके अलावा अगले पेज पर क्या है, वो तो एनसीआई है। क्या कॉन्सिक्वेंशियल प्लांट में कोई एडजस्टमेंट आएगी? प्लांट में वो कहता है उसकी लाइफ पांच साल बढ़ है, तो क्या मुझे बता सकते हो दो साल की लाइफ कितनी होगी उसकी? अगर मान लो देखें तो ये पांच है तो दो की इतनी होगी। <clears throat> This is your additional depreciation. Sir आपने तो सीधा इस पर डेप्शन लगा दी। हाँ लगा दी ना, मेरे पास डाटा भी नहीं है और मुझे डाटा चाहिए भी नहीं है, क्योंकि आपको उसने सीधा ही कह दिया दो सौ की रिवैल्यूएशन है तो दो सौ को मैंने चार्ज कर दिया डेप्शन। <clears throat> तो this is Yogesh कह रहे हैं ये एट्टी बनता है। ब्रांड की लाइफ दस साल है, तो मुझे फटाफट से बताओ कॉन्सिक्वेंशियल एडजस्टमेंट ऑफ ब्रांड। दो सौ पचास का ब्रांड है जिसकी लाइफ कितनी है दस साल, तो कितने साल की डेप्रिसिएशन लगानी पड़ेगी? दो साल की, बताओ कितना? फिफ्टी। <clears throat> सलोनी कह रहे हैं आप दो साल क्यों ले रहे हैं? बताओ भाई ये दो साल क्यों ले रहे हैं हम लोग? क्योंकि आपका पोस्ट एक्विजिशन दो साल का पीरियड है, क्योंकि आपने दो साल पहले सब्सिडरी एक्वायर की थी। ओके, अक्वायर दो साल पहले हुआ है, रिमेनिंग पांच साल है। हाँ तो रिमेनिंग पांच साल कब है? The plant had a remaining useful life of five year at this date. कौन सी डेट? Acquisition date. Okay Anshu, अब मुझे बताइए और इसके अंदर कोई है? गुडविल इंपेयरमेंट है क्या? गुडविल इंपेयरमेंट को मैं बाद में डाल दूं? तो मैंने गुडविल इंपेयरमेंट को बोला बाद में डाल देंगे, यहां पर भी डलवा सकता था मैं, मैंने आपको स्मार्ट वर्क सिखाया भी है, पर मैंने यहां स्मार्ट वर्क किया नहीं है। चलेगा क्या? वन जीरो सेवन फाइव, और ये आप बताओ थ्री जीरो फाइव शिवानी, पेरेंट का और एनसीआई का शेयर बताओ, हमारा हिस्सा है एटी ट्वेंटी। टू फोर्टी फोर, कुछ गलती बता रहे हैं बच्चे, चेक कर लो भाई। अच्छा पोस्ट एक्विजिशन ये है ही नहीं, बच्चे कह रहे हैं ये है ही नहीं है। This is equal to forty five, तो फोर्टी फाइव का ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया? नाइन और थर्टी सिक्स। हाँ कार्तिक, डेप्रिसिएशन माइनस होगी बेटा, ये ब्रैकेट लगा रखी है।
<clears throat> तान्या ये अमाउंट देख लो कितना आता है, 130, एक, हाँ तो 45 ही तो आएगा, 175 में से ये गए तो एक 45 तो बचेगा। चलें आगे। <clears throat> अब मुझे ये बताओ वर्किंग नोट नंबर 3 किसका बनेगा? कैलकुलेशन ऑफ गुडविल जीबीपी। शुरू कर दूं क्या मैं? इन्वेस्टमेंट्स का बैलेंस ठीक से बताना, इन्वेस्टमेंट का बैलेंस चलो मैं बता देता हूं। इन्वेस्टमेंट का बैलेंस है 1000, इन्वेस्टमेंट का बैलेंस है 1000, लिख करके डन का मैसेज डालो। इन्वेस्टमेंट का बैलेंस है 1000, कार्तिक कह रहा है 1200, नालायक कार्तिक। अब कार्तिक का आंसर ठीक है। This is not 1000, इसमें मिस्टेक थी 735 की, तो this is 1735.5। <clears throat> हाँ जगनप्रीत कह रहा है मैं अपना कर रहा हूं, सारा तो मेरे से कॉपी कर रहे हो। अगर डेफर्ड कंसिडरेशन सही रिकॉर्ड होता तो ये अज्यूम करते कि फाइनेंस कॉस्ट भी सही चार्ज हुआ है। The answer is yes Shantanu, जब तक कहा नहीं जाएगा हम मानेंगे सब ठीक चल रहा है, ठीक है। प्लस कर दीजिए non controlling interest at fair value, ये सवाल में दिया हुआ है। <clears throat> 380 माइनस आईएनए, आईएनए कितने का है 1075, ये गुडविल ऑन एक्विजिशन डेट आ गई, बताओ कितनी। सौरभ बेटा रिमेनिंग लाइफ ब्रांड की 2 साल नहीं है, उसकी 10 साल लाइफ है, 2 साल बीत गए हैं, आपका पोस्ट पीरियड 2 साल है, तो रीवैल्यू करने के बाद 2 साल की डेप्रिसिएशन निकाली है मैंने, ठीक है। 1040.5, 1040.5। क्या इसमें कोई गुडविल इंपेयरमेंट करनी है? लाल पेन से लिखूं या कौन से से लिखूं? नीले पेन से लिख रहा हूं। माइनस लेस गुडविल इंपेयरमेंट। <clears throat> अच्छा ये 2 साल की इंपेयरमेंट लिखूंगा कि 1 साल की लिखूंगा? ये 2 साल की लिखूंगा कि 1 साल की लिखूंगा? दोनों वर्षों की। तो जो बच्चे मुझसे पूछ रहे थे वर्ड क्यूमुलेटिव का मतलब क्या है, क्या आपको पता चल गया? क्योंकि बेटा आपकी एक्विजिशन में और डेट ऑफ कंसोलिडेशन में क्या डिफरेंस ज्यादा भी हो सकता है, है ना? इस सवाल में तो 2 साल का डिफरेंस है, तो 2 साल में हमारे पास 2 बार इंपेयर हो गई हो। हालांकि इस सवाल में ऐसा नहीं कहा, उन्होंने कहा the consolidated goodwill has been impaired, उसने बताया ही नहीं कि फर्स्ट ईयर में कि सेकंड ईयर में कि कौन से ईयर में, तो उसने आपको ये बताया। तो ये हमारा 258 ऑलरेडी जो आ रहा है क्यूमुलेटिव है, पर अगर मैं आपको ये कह देता पहले साल 200 की और दूसरे साल 58 की इंपेयरमेंट है, तो क्या दोनों आती? The answer is yes, दोनों आती।
हिमांशु जोड़ना नहीं है, घटाना है, नालायक, एक हजार से ऊपर नहीं जाएगा ये। 782, ब्लैक पेन, 782.5। मैंने ये गुडविल इंपेयरमेंट लॉस दो जगह पर डालना है कि एक जगह पर डालना है? ये गुडविल इंपेयरमेंट लॉस दो जगह पे डालना है कि एक जगह पे डालना है? क्या आपने यहां पर फेयर वैल्यू पर गुडविल निकाली है? तो फेयर वैल्यू पर दो जगह पर जाएगा। कहां कहां पर जाएगा? एक जाएगा एनसीआई में और दूसरा कहां पर जाएगा? दूसरा जाएगा कंसोलिडेटेड इक्विटी में। ओके, <clears throat> मुझे बताओ वर्किंग नोट नंबर अब कौन सा आना है? वर्किंग नोट नंबर 4। मुझे बताओ एनसीआई एट एक्विजिशन डेट क्या था? वो था 380। एनसीआई एक्विजिशन पे 380 था। प्लस कर दीजिए पोस्ट एक्विजिशन which is 9। क्या कहना चाहते हो <clears throat> कर्णिका? अगर गुडविल को हमने इंपेयर किया है तो ये गुडविल चूंकि किस किस की है, पेरेंट की भी है और एनसीआई की भी है, तो आपको नहीं लगता कि ये भी तो लॉस हो गया? फटाफट से बोलो, ये भी तो लॉस हो गया। जैसे ये प्रॉफिट को तुमने दो मालिकों में बांटा है, पेरेंट में और एनसीआई में, तो ये लॉस भी तो दो मालिकों में बटेगा। बोलो हाँ। और वो दो आदमी कौन कौन है? एक तो एनसीआई और एक कंसोलिडेटेड इक्विटी। तो ये बना रहे हो तो यहां पर कर देते हैं। तो इसको मैंने शॉर्टकट में पता क्या बताया था कि दो सौ अट्ठावन को यहां पर मैं लिख देता तो भी आपके पास सेम आंसर आता, पर मैंने यहां पर मना कर दिया था लिखते हुए। मैंने कहा था मैं समझाना चाहता हूं, इसलिए मैंने यहां लिखा है। माइनस करो, नीले पेन से लिखूंगा, माइनस गुडविल इंपेयरमेंट। बताओ जी 258 का कितने परसेंट लेना है? 20%। हाँ, नमन कह रहा है स्मार्ट वर्क करना था ना बेटा, समझा रहा हूं ना, पहला क्वेश्चन में ही स्मार्ट वर्क करेंगे तो समझ में दिक्कत आती है ना। तुम समझो एज अ टीचर, कल को तुम टीचर बनोगे तो ये टिप दे रहा हूं तुम्हारे को। अब मुझे ये बताइए कि हमारे पास what is your NCI, what is your NCI? <clears throat> Sarthak smart work है ही नहीं बेटा, यही है बात खत्म। अब वो देखा कर दिया ना नमन, तुमने हमारे बच्चे कंफ्यूज। 337.4, 337.4। अब मुझे बताइए अभी भी एक काम और बाकी है, बताओ अब क्या काम बाकी है? Calculation of कंसोलिडेटेड इक्विटी। अब कंसोलिडेटेड इक्विटी चाहिए मुझे, बताओ इसमें खाली रिटेन्ड अर्निंग्स हैं, तो रिटेन्ड अर्निंग्स ऑफ पेरेंट बताओ कितने हैं, गिवन जो है पेरेंट में है 1400। भाई इसमें कोई गलतियां वलतियां तो नहीं कर रखी उस मुनीम ने, क्योंकि पहले तो गलतियां ठीक करो। इसमें कोई गलतियां तो नहीं कर रखी? हाँ कर रखी हैं। क्या गलती कर रखी है? Minus finance cost not yet recorded 78.86। Security premium भी जोड़ूंगा, 2 मिनट रुक जाओ। प्लस कर दीजिए पोस्ट एक्विजिशन चेंज, ये भी तो रिटेन्ड अर्निंग का है 36। बताओ मैंने नीला पेन क्यों उठा रखा है? <clears throat> मैंने नीला पेन क्यों उठा रखा है? वेरी गुड कार्तिक, पल्लवी, नमन, शौर्या। <clears throat> सम्यक कह रहा है प्रीमियम के लिए उठा रखा है, प्रीमियम के लिए नहीं उठा रखा, गुडविल के लिए उठा रखा है। प्रीमियम के तो पीछे पड़ गए सारे, तुम रिटेन्ड अर्निंग में प्रीमियम कैसे जोड़ दोगे नालायक। गुडविल इंपेयरमेंट दो सौ अट्ठावन का अस्सी परसेंट, बताओ कितना? 206.4। अब ये बताओ, अब ये जो निकलेगा ये क्या निकलेगा? क्या ये कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग निकलेंगे? क्या ये कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग्स निकलेंगे? हाँ, 1150.74, 1150। और इसमें क्या कोई सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा? अब बताओ कितने का था? 160। तो कंसोलिडेटेड इक्विटी कितने की आ गई? कार्तिक का आंसर 1600 आ रहा है, जबकि 1600 नहीं हो सकता। 1310 शौर्य और पल्लवी ने बोला है 1310। अभी भी काम बाकी है, बताओ अब क्या काम बाकी है? थोड़ा सा लेट हो गए, अब हमारा अभी भी काम बाकी है। अब मुझे बनानी है कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। पी लिमिटेड की डेट है 31 दिसंबर।
मुझे बताइए सबसे पहली आइटम क्या लिखूं इसके अंदर में? नॉन करंट एसेट्स। बच्चा कहता है हम रोज लेट हो जाते हैं। निखिल, ट्रैफिक का कुछ अता पता नहीं है, दफ्तर, दफ्तर में बोलो सर ट्रैफिक का क्या पता। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, तो चलो मैं इसी में कर देता हूं क्योंकि टाइम कम है थोड़ा सा। तो पचपन सौ प्लस एस लिमिटेड में है पंद्रह सौ, क्या आपने इसमें कुछ रिवैल्यूएशन किया था? प्लस दो सौ, कॉन्सिक्वेंशियल एडजस्टमेंट थी आपकी अस्सी, एटी, चेक कर लीजिए। अच्छा, शिवानी कह रहे हैं हमारा सीए बोलता है कि वो कह रहे हैं ट्रैफिक का बहाना पुराना है, तो बोलो रैली हो रही थी रास्ते में आज, ठीक है, नया बहाना, मतलब रैली हो रही थी आज, किसानों ने आंदोलन कर रखा है, चक्का जाम था। अंशु कह रहे हैं आपने शेयर कैपिटल को ऐड नहीं किया। शेयर कैपिटल बेटा मैं कंसोलिडेटेड इक्विटी में नहीं ऐड करूंगा, मेरे को बैलेंस शीट में अलग दिखानी है, ठीक है, इसलिए मैं ऐड नहीं करता उसको। गुडविल बताओ फटाफट से। वर्किंग नोट अब मैं इसका ऐसे ही लिख देता हूं, वर्किंग नोट के बगैर seven eighty two point five zero. Nikhil EY तो वर्क फ्रॉम होम दे रखा है उन्होंने, तुमको काम, काम ही नहीं बोल रखा उन्होंने। अब मुझे बताओ हमारे पास इसके बाद इन्वेस्टमेंट तो खत्म हो गई थी, करंट एसेट्स, बातें नहीं करते फटाफट काम करते हैं। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में कोई रिवैल्यूएशन तो शायद थी नहीं ना, नहीं थी। एक ब्रांड आ गया भाई, इसमें एक ब्रांड आ गया <clears throat> intangible assets, इसमें एक ब्रांड आया था, ब्रांड की वैल्यू थी दो सौ, और फिर आएगी गुडविल भी डाल दो। अरे यार, this is equal to seven eighty two point five, और करंट एसेट्स आ जाएंगे अब यहां पर। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का टोटल बताओ कितना आ गया, छह सौ पचास। और फिर इन्वेंट्री के बाद है रिसीवेबल्स, तो सीधा मैं भी रिसीवेबल ही लिख देता हूं। रिवैल्यूएशन तो थी नहीं इसकी, छह सौ। कैश, कैश का अमाउंट था दो सौ पचास। शेयर कैपिटल में चेंज आया था, बताओ शेयर कैपिटल दो सौ की बढ़ गई थी, बाईस सौ।
अदर इक्विटी तेरह सौ दस point seven four, NCI three thirty seven point four, non current liability में, फाइनेंशियल लायबिलिटी में, अदर फाइनेंशियल लायबिलिटी में डेफर्ड कंसिडरेशन, डेफर्ड कंसिडरेशन का अमाउंट टोटल करना पड़ेगा 375.5 प्लस फोर्टी सेवेंटी एट पॉइंट एट सिक्स। बताओ डेफर्ड कंसिडरेशन। नमन कह रहा है कैश भी पे किया था बेटा, वो उसकी एंट्री करेक्ट कर रखी थी इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं है। डेफर्ड कंसिडरेशन मुझे बताया है, जगनप्रीत कुछ और कह रहे हैं, तान्या चार सौ चौवन कह रहे हैं और एक और बच्चे ने चार सौ चौवन बोला है तो चार सौ चौवन ठीक होगा। प्रफुल्ल चार सौ चौवन पॉइंट तीन छः। मुझे बताइए और हमारे पास क्या बचा है इसके अंदर? नॉन करंट लायबिलिटी कोई और भी है क्या? मैं लिख दूं अदर नॉन करंट लायबिलिटी तीन हजार चार सौ। करंट लायबिलिटी <clears throat> मुझे बताओ जी, करंट लायबिलिटी अब हमारे पास क्या क्या बचा? और डेफर्ड कंसिडरेशन हो गई थी, पी एंड एल हो गया था, और तो हमारे पास कुछ बचा ही नहीं है। तो बताइए कितना आ गया ये? सार्थक ने कहा नाइनटीन हंड्रेड, बस सार्थक ने कहा है तो लिख दूं क्या नाइनटीन हंड्रेड? चलो सौरभ ने भी कहा लिख दो, टोटल लगाओ ninety six zero two, ninety six zero two point five. Naman Ashutosh कह रहा है करंट लायबिलिटी में जाएगा, इसकी पेमेंट कब होनी है? तीन साल में होनी थी। चलो इसे करंट लायबिलिटी में डाल दो, ये करंट लायबिलिटी में डाल दो, कोई बात नहीं, जो कर दिया सो कर दिया। Nine six zero two point five zero. अब मुझे ये बता दीजिए <clears throat> होमवर्क के क्वेश्चंस आपके कौन कौन से हैं फाइनली, वो दोबारा बताऊं कि नहीं? शायद ये थे 141, 146, 157 और क्वेश्चन नंबर इक्यावन। हाँ जी आशु, अंशु, हाँ <clears throat> आज <clears throat> लोहड़ी है और आज बहुत सारे किसान और बाकी सब लोग जो पंजाब में हैं वो पूरे नॉर्थ इंडिया में एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिसका नाम है लोहड़ी। तो जो बच्चे नहीं जानते उनको मैं बता रहा हूँ कि लोहड़ी एक त्यौहार है जो कि बड़े धूमधाम से मनाया जाता है और विशेष तौर के पंजाबी कम्युनिटी में बहुत मनाया जाता है। आप सबको लोहड़ी के आज के उपलक्ष्य में हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you very much, bye bye.